चंबल का बीहड़ अपने आप में देश दुनिया में जाना जाता रहा है, जहां एक तरफ यहां पर दस्यु हुआ करते थे बहुत सारे, अरविंद गुजर, रामवीर गुजर, निर्भय सिंह गुजर, जगजीवन परिहार। ये पूरा आप जो बीहड़ी क्षेत्र देख रहे हैं ये दस्यु प्रभावित क्षेत्र था और जो दस्यु हुआ करते थे उनकी कुछ न कुछ कहीं ना कहीं कोई एक कहानी थी जिसके कारण वो दस्यु बने। आज एबीपी नेटवर्क के पास आज हमारे साथ हैं अरविंद गुजर और रामवीर गुजर। ये वो दस्यु हैं जिन्होंने एक दशक अपना यहाँ दस्यु के रूप में राज किया है और चकरनगर जो इलाका है यहाँ के चंबल के पहलन गांव में पहुँचे हैं, चूँकि ये इन्हीं का गांव है। हम आज आपको मिलवाते हैं उन दस्यु सरगनाओं से जो लोग सज़ा काटने के बाद जब बरी हुए और कोर्ट से बाहर आने के बाद अब एक आम ज़िंदगी जी रहे हैं। तो हम इन्हीं लोगों से आज बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे जानता हूं कि किस तरह का आपका जो जीवन रहा उस समय आप लोग दस्यु बने, क्या कारण रहे थे?
कारण तो ऐसे ही पारिवारिक रहे, फिर निर्भय ने ज़्यादा परेशान किया तो उस कारण से बनने पड़ा।
हम्म। अच्छा, नहीं तो जैसे यहाँ छोटे-छोटे बच्चे हैं, एक दौर आपने यहाँ जन्म लिया, यहाँ आप पढ़े भले, कौन सी परिस्थितियाँ थी दस्यु बनने पर?
दस्यु बनने पे परिस्थितियाँ ऐसी बनी कि जो मतलब यहाँ पहले हम ज़मीन करते थे अपनी, और यहाँ जब बदमाशों ने यहाँ परेशान किया, मेरे भाई की पकड़ कर ली ने, तो फिर मजबूरी हो गई मेरी।
आप दोनों के ऊपर करीब तीन दर्जन से ज़्यादा मुकदमे हैं अरविंद गुजर और रामवीर गुजर पे। तो जिस तरह से आप लोगों ने सजा काटी, किस तरह से वो आप लोगों के साथ रहा, वो, वो जीवन कैसा रहा सजा के बाद का, फिर किस तरह मन बदला आपका?
मन तो जब मेरे बच्ची एक हो गई तो मैंने मैंने बच्चों के लिए मन बदल गया कि भाई अच्छा ज़िंदगी जियो, ये ज़िंदगी ख़राब है। तो बच्चों की खातिर फिर हमने अपना जीवन ये सिलेंडर किया।
सरेंडर किया। उसके बाद आप ये बताइए कि जिस तरह से लगातार एक दौर आप लोगों ने एक दशक काटा है, बीहड़ में एक तरह से आप दो गैंग हुआ करते थे, दोनों लोगों में आपस में कनेक्टिविटी हुआ करती थी, अलग-अलग आप लोग काम किया करते थे, तो क्या काम, मतलब किस तरह से आप लोग इसको संचालित करते थे?
संचालित तो ऐसा हो जाता है जो काम में अगर बिजी हो जाओ तो वो कन होने लगता है फिर।
बीहड़ी गांव है, लोग यहाँ जल्दी नहीं आ सकते, पुलिस जब आती थी कैसे सूचना मिलती थी, कुछ थोड़ा सा विस्तार में बताएं।
तो देखो जो सूचना ऐसे मिलती थी कि जो अपना अपने आदमी रखते थे, तो उस कारण से फिर सूचना लेते थे कि जो आदमी अपने संपर्क में रखते थे उनसे सूचना लेते थे।
हाँ हाँ। हाँ जी जी। अच्छा, तो हमें आप ये और बताएं कि जैसे जब ये सब चीज़ों से मोह भंग हो गया, आपके बच्ची हो गई, आप लोगों ने बाकायदा भिंड में मध्य प्रदेश में जाके सरेंडर भी किया था, आप लोग कितने लोग थे?
हम आठ लोग सिलेंडर हुए थे।
अच्छा, तो आठों लोगों ने सरेंडर किए, सारे लोग सजा काट चुके हैं।
हाँ, सब लोग सजा काट चुके हैं, सब घर पे आ गए।
अच्छा, तो रामवीर के मन में अब क्या है, चूंकि अब सरकार से किस तरह को लेकर मांग है आप लोगों की?
हमारी कोई वैसी मांग कुछ नहीं है, जो अब जाए कि जो राजनीति में आ जाए तो जाए कि जो उसमें अच्छा रहे कि उसमें जीवन कुछ अच्छा बन जाए।
मतलब दस्यु सम्राट अब राजनीतिक सफर शुरू करना चाहते हैं, किस तरह का सफर, मतलब चूंकि ये सेवा भाव है, जन
सेवा, जन सेवा का मैंने जो जन सेवा के लिए हम अब समर्पण करते रहे हैं कि भाई जनता की जो सेवा कर सकें।
आज अपने गांव पहुंचे हैं, किस तरह से फील हो रहा है? छोटे छोटे बच्चे, बुजुर्ग लोग, सारे लोगों से मिले आप,
तो अंदर तो भावना तो बदल ही जाती है, जो अंदर सब लोगों से मिले तो भावना तो बदल ही जाती।
किस तरह का प्यार देखते हैं? एक तरफ तो एक तरह तो था कि बच्चे से लेकर बूढ़ा जवान सभी डरा करते थे।
तो सब बच्चे सब डरते थे, तो मेरा भेष ही ऐसा था जो डरते थे, तब अब हमने अपना सब चेंज कर दिया।
हाँ, अच्छा, अब चेंज कर दिया। अब इन लोगों के बीच में आते हैं तो कैसा फील होता है?
अच्छा फील होता है।
क्या क्या आपकी मांग है अपने जनमानस से, चूंकि अब अब लोग आपको एक डकैत के रूप में ना देखें और अब आपको लोग ये जाने कि हाँ एक रामवीर उनके बीच में एक नेता पहुंच रहा है।
अब देखो नेता तो अब नहीं है, अकेले नेता अगर जनता बनाएगी तो बन सकती है, ऐसी कोई बात नहीं।
कौन सा चुनाव लड़ना चाहेंगे?
चुनाव तो देखो ऐसा है, पब्लिक के ऊपर रहता है चुनाव, जो पब्लिक जैसा चाहेगी ऐसा बन सकता है आदमी, कोई दिक्कत नहीं।
तब भी आ, मतलब राजनीति की पहली सीढ़ी प्रधान से लेकर सांसद तक होते हैं, किस तरह का चुनाव आप चाहेंगे?
तो देखो सांसद और विधायकी तो ये है कि अच्छी चीज़ है, जो छोटा चुनाव तो लड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है।
तो बिल्कुल जिस तरह से आपने देखा कि रामवीर का कहना है कि हम विधायक या सांसद का चुनाव लड़ेंगे। मेरे साथ अरविंद गुर्जर भी हैं। ये दो वो सरीखे दस्यु सम्राट थे जो इस जिनका इस पूरे एरिया में इटावा और औरैया में एक दहशत हुआ करती थी। आज उनके मन में एक उद्गार है, लोगों से अपील है। मैं अरविंद जी से जानता हूँ, अरविंद जी किस तरह से देखते हैं, कैसा वो जीवन था और इस जीवन में अंतर?
वो जीवन एक नरक की ज़िंदगी जी। हमने क्या जाना नरक की ज़िंदगी जी सारे समाज ने, कोई भी बिरादरी हो, क्योंकि जिसने हमें आटा दे दिया, दाल दे दिया। अब आटा दाल तो मजबूरी है जनता की देना, क्योंकि मैं तो बंदूक लेके घूम रहा हूँ, हथेली पे प्राण रख के घूम रहा हूँ। अगर आटा दाल नहीं देते तो हमसे उनकी हत्या कर सकती है, जनता को भय था। तो इधर आटा डाल दिया, उधर सुबह पुलिस प्रशासन चली आई तो वो झूठे मुकदमा लगा लगा के जेल भेज दिया।
नहीं तो जिस तरह एक उस समय फिरौती का, पकड़ का धन, वो जो कारोबार था, एक पूरे जितने दस्यु हुआ करते थे, अब उस कारोबार से जब पूरा आप लोग सरेंडर कर गए, आप लोगों ने बाकायदा आत्मसमर्पण किया मध्य प्रदेश पुलिस के सामने, फिर वो कैसे मन में चेंज आए?
मन में चेंज क्या है, देखो सबसे बड़ी कोई भी बुरे से बुरा धंधा करो। और सबसे पहले जो हमारा फरारी का कारण बना, हमारे परिवार के सबसे पहले वो जयसिंह गुर्जर फरार थी।
अच्छा।
जयसिंह गुर्जर के फरार होने के कारण इस गांव का, इस क्षेत्र को पुलिस प्रशासन ने बिल्कुल बर्बाद कर दिया। झूठे मुकदमा लगाना, फंसाना। उसी कारण से मैं भी इंदौर में एक साधारण अपनी नौकरी करता था, नौकरी करता था वो तो हमारे भाइयों को पुलिस ने पकड़ पकड़ के जेल भेजा,
झूठे मुकदमा लगाए।
झूठे मुकदमा लगाए, दो सौ सोलह के मुकदमा लगाए, चालान करे, किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं। गांव में कोई शिक्षा का अभाव तो था नहीं, सब लोग अशिक्षित हैं। जितनी अब नई पीढ़ियां तो कुछ गवर्नमेंट द्वारा स्कूल खोल दिया गया है गांव में, जिससे नई पीढ़ियां तो पढ़ रही हैं, कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, बड़ा एक अच्छा दिल में महसूस करते हैं। कुछ लड़के नए जो हमारे गांव के या हमारे परिवार के या हमारे समाज के या अन्य समाज के जो पढ़ लिख के नौकरी में लग गए हैं। नहीं, हमारे गांव में तो ये था कि सरकारी नौकरी तो छोड़ो, कोई होमगार्ड में भी पूरे गांव में कोई सर्विस नहीं करता था।
आप आ ही नहीं पाते यार।
आवागमन का साधन बढ़ा है, कम्युनिकेशन बढ़ा है, शिक्षा को लेकर भी सरकारें काम कर रही हैं। अब का जीवन और तब के जीवन में कितना अंतर पाते हैं?
आपका जीवन ये स्वर्ग के समान है जीवन, वो तो नरक में ज़िंदगी जी रहे थे। हम क्या जी रहे थे, यानी चंबल घाटी में जितने डकैतों के कारण, डकैतों ने के कारण यानी पूरा समाज क्या सात जात का उत्पीड़न हो रहा था। आज डकैत समस्या खत्म हो गई, हमने अभी आत्मसमर्पण कर दिया, जिस कारण से क्षेत्र का विकास हो रहा है। मुझे बड़ा अच्छा महसूस हो रहा है, गवर्नमेंट भी अच्छा काम कर रही है।
अच्छा, आपके भाई पॉलिटिकल क्षेत्र में जाना चाहते हैं, आप लोगों के एवज में कौन से नेता इस तरह के हैं, क्या विचारधाराएं हैं जिनको आप लोग पसंद करते हैं?
नहीं, अगर चुनाव ही लड़ेंगे तो कोई बड़ा चुनाव लड़ने की इतनी तो अपनी औकात नहीं है।
हाँ।
फिलहाल में अगर चुनाव ही लड़ेंगे, अगर जनता, अगर हमारा मौजा, हमारी पंचायत अगर चाहेगी तो भविष्य में कभी प्रधानी के इलेक्शन तक लड़ सकती।
और क्या चाहते हैं, चूंकि दोनों दस्यु आज हमारे साथ हैं, आप दोनों के मन में क्या उद्गार है, अब क्या अपील रहेगी आम जनमानस से?
आम जनमानस से एक, एक ही अपील रहेगी कि सभी नए बच्चों को भी हम यही शिक्षा देते कि बेटा लड़ो नहीं, भिड़ो नहीं, आराम से रहो, पढ़ो लिखो, शिक्षा ग्रहण करो। सबसे अगर ज़िंदगी में धन है तो शिक्षा से बड़ा कोई धन नहीं है।
शिक्षा से बड़ा कोई धन नहीं है। तो अब यही आप चाहेंगे कि लोग शिक्षित हों और पढ़ें।
हाँ, शिक्षित हो, पढ़े लिखें।
फ्रंट लाइन में सब आप दोनों भी आ गए हैं, अब आम जनमान जिंदगी जीने के लिए हैं, तो क्या चाहते हैं?
हमारा हमारा जो भी सहयोग बनेगा इस गांव के लिए, इस क्षेत्र के लिए, समाज के लिए, क्या अन्य समाज के लिए, हमारे लिए कोई समाज नहीं, क्योंकि मैंने दस साल दसवीं जीवन जिया, उसमें तो हमारे साथ तो सभी लोग जुड़े थे।
अच्छा जी बस भाई।
सभी लोग जुड़े थे। आप बताएं।
वो तो एक ही बात है का और ज़्यादा संग साथ साथ में रहे तो वो तो मुसीबत तो एक ही रही ना।
पूरा दस्यु टाइम साथ साथ रहे, जेल में भी आप लोग साथ साथ थे, अब आज भी हम दोनों एबीपी न्यूज़ के सामने साथ साथ हैं, किस तरह से देख रहे हैं?
साथ साथ रहे। अच्छी तरह से देख रहे हैं कि भाई यहाँ पब्लिक समाज में और परिवार में सब आए।
देख तो ये रहे हैं कि एक समय वो था कि रात को जंगल से जब आते थे मिलने जुलने पुरखाओं से, भाई जन्मभूमि थी, हमारे बुजुर्ग थे, उनसे मिलने की हमारी इच्छा चलती थी,
ने
उनसे हमारी मिलने की इच्छा चलती थी। अगर मिलने आओ तो गांव में थोड़ा बहुत तो मनमुटाव रहता ही है, किसी ने चुगली चुगली कर दी कि रात को गैंग आई थी, अब सवेरे उन बुड्ढों को पुलिस उठा रही है, बेइज्जती कर रही है। कम से कम आज खुली दुनिया में आज ये तो महसूस नहीं है कि हमारे भाइयों के, हमारे परिवार को या हमारे रिश्तेदार को या किसी भी समाज को अगर हम किसी के दरवाजे पहुंच जाएं तो ये तो उनको दिक्कत नहीं है हमें पानी पिलाने में या खा, खाना खिलाने में या उनके दरवाजे में हमें जाने में कोई दिक्कत महसूस तो नहीं हो रही।
दिक्कत महसूस नहीं हो रही है। आप किस तरह से देख रहे हैं? अब आप दोनों लोगों ने तैयारी की है कि अब आप राजनीति के क्षेत्र में भी आएंगे। एक लास्ट सवाल कि वो जिंदगी जो दस्यु की थी और इस जिंदगी में कितना बेहतर आप पाते हैं अपने आप?
वो ज़िंदगी तो यानी जिंदा मौत थी, जिंदा नरक भोग रहे थे। मैंने दस साल तो जंगल में जिंदा नरक भोगा, उसके बाद अपराध किया जो काया पात्र से वही बिन भोगे छूटे ना कोई, भाई अपराध तो हो गया। भूल में या आबोश में आके जो भी अपराध हमने करे उसका मैंने अठारह साल पछतावा जेल में भोगा।
नरेंद्र भाव बुलाओ ना एक जने। एक
जेल में भी नरक की ज़िंदगी जी, परिवार छूट गया, भाई मर गए, इस गांव में हम अपने बुजुर्गों को छोड़ गए थे, वो आज उनके नाम निशान मिट गए, किसी को देखा नहीं, एक सपना सा हमारा रह गया।
ले ले। अरे राय पी ले।
तो अब अपील क्या है?
हमारी अपील यही है बच्चों से, अपील यही है कि पढ़े लिखें बेटा, आगे की अपना भविष्य ज़िंदगी बनाएं। अपराध से बुरा कोई दुनिया में कर्म नहीं है।
अपराध से बुरा कोई दुनिया में कर्म नहीं है। ये है वो दस्यु सम्राट लोग जिन लोगों का एक समय में यहाँ आतंक हुआ करता था और अपराध को अब नर्क की ज़िंदगी बताकर आप जिस तरह से देख सकते हैं, ये दो वो साथी हैं, दो भाई हैं जिन्होंने दस्यु सम्राट के रूप पर एक साथ काम किया। अब जेल काटने के बाद वो आम जनमानस की ज़िंदगी जीने आए हैं, एक फ्रंट लाइन की ज़िंदगी जी रहे हैं और उसके बाद अब राजनीति में भी कदम रखने की बात कर रहे हैं। कैमरामैन करण कठेरिया के साथ अमित मिश्रा, ABP Ganga, इटावा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।